कर दो है कि हुआ है है हलो मेरा नाम लॉट दीपक एड़ेकर है मैं मनोविकार शेक्स रोग संभोहन और वेसमूथी तग्या हूं है कि हमारा ओस्पिटल आपकोला में महाराश्ट जहां मनोविकार सेक्स रोग इनका और वेसम का इलाज करते हैं या रिष्टीदारों के समे तम लोगों कि जिससे अपना मानसिक स्वास्ति के अच्छा रहेगा और हम पीस्फूल लाइब जी सकेंगे खुशी की लाइब जी सकेंगे बहुत मज़े की लाइब जी सकेंगे उसमें कुछ पॉइंट है नमबर एक कि भाई always stay hungry stay hungry इसका मतलब क्या है कि हर्दम आप भुक्य होना चाहिए कुछ ज्यान लेने के लिए कुछ सिखने के लिए कुछ पाने के लिए इसका मतलब ऐसा है कि आप बहुत ही inadequate, restless हो और उसके लिए मरमर कर रहा ऐसा भी नहीं मतलब आप खुश हो समादाने हो शानती है दिमार में तो समादान उसको सफलताम कोई भी बात निल सकती है दूसरा है को ऐसा पोलते है दुसरा है लोग बोलती कि बही बहुत लंबी उमर है पने, करेंगे आराम से करेंगे, मैं बोलता हूँ उमर बहुत छोटी है, लाइफ is very short, हमको मालूम ने कि हम कब मरने वाले हैं, पता ने हमारा टाइम कब आएगा, हमारे परिजिक डॉक्टर है, उनका अभी अभी मतलब जल्दी फिरते थे, सुबह बात किया, घुमे फिरे कुछ काम किया, और सड़नली खड़े-खड़े खलास हो गया, मर गया, हारे टाइका गया, हमारा समय ऐसा है कि, ऐसा लगता है कि बहुत सारा हमारे पास में समय है, मगर समय बहुत छोटा है, यह आपने को ख्या लगना मतलब कब मर जाएंगे, मालूम नहीं है, तो जो भी काम है, वो खटाफट करो, जल्दी जल्दी करो, और इतना जल्दी कड़के, मानसिक स्वास्त्य समाना, मन की शांदी उसमें पाओ, ताकि हम बहुत कूचाई पे हम जा सकते हैं, पिर नेक्स पॉइंट जो मैं आपको ब आसिल करने में साहताओं की मदद हो जाएंगे उसमें, और डेफिनिटली आप करेंगें, फोकस ही रहां को, क्योंकि फोकस जो है, वो कुछ भी है, मतलब कुछ भी आपको मिला के दे सकता है, मैं हर दो एक्जांपल देता हूँ कि सरकस में, हम देखते हैं, सरकस जबाती है ह उसमारे शहर में तो हम देखते हैं, कि यह रसी बांधी रहती हैं, एक साइड से लेकर दूस्य साइड तक और रसी के ओपर एक घट्टी चलता है और वो हातने वांबू लेके चलता है, वो धिरे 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 एक रसी के ऊपर चल रहा है, नीचे कुछ भी नहीं है और वहाँ परुचुँंगा त ACTक मेरा focus भाइक हो रहेंगा अखको पोगो रहें के आपको जाना कहा है यहान जाना नहीं जरू ही जाना नहीं यह happy and आप आपका फोकस रहेंगा, दो तीन चीज़े, चार चीज़े कर रहे हैं, चार जगह हाथ मार रहें, उसके बदले पर एक ही जगह हाथ मारा, एक ही जगह फोकस रखा, और वो काम आपका बिल्कुल सफ़ल हो जाएगा, कलपना को हो कि मेरे हाथ में ऐसे मतलब ऐसे दो मेरे और आपके हाथ में मैंने बॉल दिया और बोला कि दोनों उंलियों को एक साथ बॉल लगना चाहिए तो संभव है बिल्कुरी संभवने आप बूलेंगे क्या बात कर रहे हैं मैं बॉल माना तो एक ही उंली को बॉल लग जाएगा क्योंकि फोकस एक रहा तो अपना अपनी सफलता जरू आपको मिल जाएंगी नेक्स पांट जी मेरा है कि आपको फेक करना पड़े ऐसा पोलते हैं कि फेक टिल यू मेक इट एक लाफ्टर कलब है लाफ्टर कलब में लोग आते हैं और बहुत जोर जोर से हसते हैं अलग अलग तरह कि हसी में प्रेजेंटेशन मतलब देते हो वह इसलिए हैं कि हमको अज़र उधा एक आपको खुश करने करी तो फिक इट यूमेग आप खुश ही आप खुश ही नहीं है अब क्वे नखी है वह दूप में उधास हूं मुझे अच्छा नहीं लग रहा है ऐसा जब आप बोलते हो ता आप सच्ची उधास हो जाते हूं आप जो भी बोलते में हिए हमारे उपती हमारे नीट सब्सक्राइब उपता है आप बहुत बड़ काम एह बहुत बड़े हो हमारा तो छोटा सा है हमारा कुछ खास नहीं है ऐसा हार्द यूंक बोल्ड म Мыट और नहीं है वहुत उल्ड पेह हमारा डॉटता है कि मारा दो अच्छा नहीं है तो इसलिए हम बोलते हैं कि इस मतलब अच्छा बोलु आप ऐसा जाएंगे आप ऐसा अजा फेक करेंगे हम पूलते हैं आप करने से अपने आपको फैदा होता है, जह आपने और परसिनलीटी बदल सकते हैं, अपने आपको फैदा हो रहा है फायदा कुंसा अपने बीम में मतलब अपने होने में हम जो बलते हैं कि I am happy I am feeling very enthusiastic तो ऐसा आपने आपको फायदा शहा हो रहा है तो वहां fake करो तभी चलेगा कोई problem नहीं है और वहां से आपको सफलता जरू मिले कर आपका जिवन भी अच्छा हो जाएगा क्या ने पॉलता जो जब आंप अगर आप जो जब शांति का अख़न होता है अलब जिसा वार में बोलते हैं वार कभ वोर की कतारी कब होति है वार जिता कभ जाता है तो जो जंग हे वह जिता जीता जाता है पहले कमरे में, कमरे में पहले जीता जाता है, मतलब कमरे में पुरा प्लान बनता है, पुरी स्ट्रेड़ी बनती है, और पेपर के ओपर पहले जंग जीता जाता है, उसकी तहरी कब होती है, जंग जितने की, तहरी कब होती है, जब जंग नहीं है चालो, जब आपको जीतने का, जंग जीतने का बोलो, खेल में बोलो, या कई भी आपको कुछ जीतना है, तो आप जितना भी अपना पसना बहा होगे, तो उस समय आपको मतलब सफलता मिल सकती है, एक जो स्पोर्समन था, वो बोलता था कि वही, मैं जब मेरा जो अपोनेंट है, मेरा जो दोड़ने की पैक्थी कर रहा है तो फिर मैं कासा सो सकता हूं क्यूंकि उसके आगए जाधा बैक्र्ची कर रहा हूं मतलब वो दोड़ रहा है तभी मेरे को दोड़ने का है हम क्या बलते हैं स्मार्ट वर्क करो स्मार्ट वर्क से कुछ नहीं होता हमारे देश में लोग जारा से ज्यादा 45 घंटे है 40 घंटे काम करते हफते बर में आपको जी सफल होना है आपको यह सब्सक्राइब और और वह बारा घंटे रोज चाहं करते हैं तो वे भी आप काम करते हो जादा और आप जितना जादा पसेना बहांके उतने जादा सफलता आपको definitely मिलेगी फिर और एक point मुझे बोलने है लिए आप किसको पर विश्वास करते हो मतलब आप जिसकी पर विश्वास करते वो हो जाए यदि आपका विश्वास ऐसा है कि मेरे से यह होंगा नहीं मैं असफल हो जाओंगा मेरे से मुझे सफलता मिलेंगी नहीं मुझे यह संदों नहीं है यह ऐसा पुरा पक्का विश्वास हो गया तो फिर आपको डिफिनेटल the और छोटी शोटी जोटी बात के ओऊपर काम करो और नहें अर्ल कि मैंने यहां सफलता मिले मैंने अफ सबास लिबत उन्हें उसे जलांब्य गणी कॉंखिनस बढ़ेगा तो आप झिरे झिरे-जिरे बड़े काम आप में लिलो और आपको सबस्ता मिल जाएगी नेक्स पॉइंट ये बताना है इसा बोला जाता है कि आपके आसपास में पांच लोगों का सोभा बताओ उनका सभाव क्या है आपके आज पास में जो लोग है पांच लोग उनकी संपत्ति उनकी वेल्थ उनके पास कितने पैसे कितने हैं मेरे बता हो आपके पास में कितने पैसे होंगे एसा बोले जाता है कि a man is known by the company he keeps तो आपको हरका यह देखना है कि रोज सुबाप कम से कम ध्धंटा कुछ ना कुछ बूक अच्छा पढ़ेंगे इंस्पिरेशनल बूक्स विडियो देखेंगे या कोई इंस्पिरेशनल टॉक सुनेंगे और यह आप करेंगे एक्सराइस करे करेंगे खुद को विजुलाइज करेंगे कुछ ना कुछ खुद को सुचना है देंगे अच्छी तो डेफिनेटल आपको जो भी चाहिए वो मिल सकता है तो आपका जो सुबा का टाइम है वो अच्छे किताबे वीडियो टॉक सुनना एक्सराइस करना विजुलाइजेशन एक घंटा की काम के लिए दो तो आपकी जिंदेगे में इतना परिवरत आ जाएंगा आपको भी सोचेगी भी नहीं हमारा उद्देश है कि हर एक के लिए मांसिक स्वास देगो मैं बताता हूं आपको इस तरह का मैंने बताया वह आप करते रहते हो तो डिफिनेटली आपक के लिए पर शेर करो गूट के पर शेर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक यू वेरी मच्छ